तो अब तक में हमने जो डायग्राम तावरिया जी ने बताए हैं, डायग्राम वन, टू, थ्री ए और थ्री बी तक हम देख लिया है। आज आगे थ्री सी के बारे में भी ये देखेंगे। और एक बात खास हमने ये नोटिस की है कि जो हमारी थिंकिंग प्रोसेस है वो डायग्राम नंबर वन में है, टू में है और थ्री ए में है। थ्री बी में जब थ्री बी में पहुंचता है एक साधक तो वहाँ उसकी थिंकिंग प्रोसेस नहीं होती है, क्योंकि वो जो इम्पल्स को वो ब्रेन के अंदर जाने नहीं देता है और उसका जो सुषुम्ना नाड़ी के नीचे के हिस्से में जो वाल बंद पड़ा है जन्मों से, वो खोलता है कठिन साधना के बाद, तो अपने आप में ऊपर जो तालुका का वाल है वो बंद हो जाता है। यहाँ ये सुषुम्ना की बात निकली है तो मैं एक और बात भी स्पष्ट कर दूँ। कई लोगों की ऐसी भ्रमना है कि जब दोनों नाक साथ साथ में चलते हैं तो हमारी सुषुम्ना चालू हो जाती है, ऐसा कई लोगों ने शायद लिखा भी होगा, पर ये सही नहीं है, क्योंकि सुषुम्ना तो बंद ही है। हमारा जो इम्पल्स जो है हमेशा ईदा या पिंगला से ही ट्रैवल करके तालुका से ब्रेन में पहुंचता है और लंबी साधना के बाद ही सुषुम्ना नाड़ी चालू होती है और वो वर्क करने लगती है। तो ये ऐसा नहीं है कि भाई दोनों नाक चलने लगे। और भी दूसरी बात ये है कि कभी भी एकदम फिफ्टी फिफ्टी में कभी भी राइट और लेफ्ट नोस्ट्रियल नहीं चलेंगे, वो एक प्रीडोमिनेंट उसके अंदर होगा ही, सिक्सटी फोर्टी होगा या कुछ भी होगा। और तावरिया जी तो यहाँ तक कहते थे कि योगी का भी हर डेढ़ घंटे एक ही नोस्ट्रियल चलता है, दो नोस्ट्रियल चलते ही नहीं है। एक डेढ़ घंटा पहला मानो कि राइट चला तो दूसरा डेढ़ घंटा लेफ्ट चलेगा, फिर से राइट चलेगा। तो दोनों तो जो है वो खाली थ्री बी के स्टेज के अंदर ही सुषुम्ना खुलती है और उस समय कोई स्थिति अलग हो सकती है श्वास की, पर नॉर्मल कोर्स में जब योगी साधक जो है थ्री एस के स्टेज के अंदर तो उसका भी एक ही नोस्ट्रियल चलता है, क्योंकि उस दौरान वो जो है वो इम्पल्स को ईदा या पिंगला से ले जाता है, क्योंकि उसको भी ब्रेन प्रोसेस की जरूर है। थ्री ए में हमने देखा कि ब्रेन प्रोसेस होनी है। और फिर जो है थ्री बी के अंदर तो इतना एडवांस है कि जो यूडीएम आते हैं, यूनिवर्सल डिवाइन माइंड, वो कंटेमिनेट हुए हुए बिना, वो प्रदूषित हुए बिना ही वो आगे निकल जाता है। तो थ्री बी की स्थिति बहुत उच्च है और गहराई में अगर जब जाना है तो विचारों को बंद कर देना पड़ता है, और विचारों को बंद करने का एक ही रास्ता है कि सुषुम्ना से इम्पल्स को अंदर आने देना है, ताकि वो ब्रेन के अंदर न जाए, दूसरी ओर से वो आगे जाके फ्रंट लोब से बाहर निकल जाए। तो ये चीज़ है। दूसरी बात ये है कि जो यूडीएम अंदर आती है, आता है, उसकी वजह से हमारा ब्रेन एक्टिवेट होता है। मतलब कि थिंकिंग प्रोसेस के अंदर माइंड और ब्रेन दोनों का हिस्सा है। हमने लास्ट टाइम देखा था कि लोग माइंड शब्द का सही मायने में उपयोग नहीं करते हैं। ब्रेन जो है उसको ही माइंड लोग समझते हैं। जैसे कि भाई मेरा भाई माइंड भटक रहा है तो ऐसा शब्द बोलते हैं तो वो गलत है। ब्रेन जो है, ब्रेन के अंदर जो मेमोरी पड़ी है वो उभरती है और वो फिर माइंड, वो ब्रेन जो भटकता है। माइंड तो जो है हमने देखा कि भाई वो तो एक एनर्जी जो यूनिवर्सल डिवाइन माइंड है वही हमारे अंदर इंडिविजुअल माइंड बनता है। तो माइंड कभी उसके अंदर ऐसी कोई कोई हरकतें नहीं होती है, उसका तो वो इम्पल्स के रूप में आना होता है और काम करता है। और उसका सिंपल एग्जांपल हमेशा हम देखते हैं कि भाई कंप्यूटर का है कि ब्रेन जो है वो कंप्यूटर जैसा है, जैसे ब्रेन में भी मेमोरी है और कंप्यूटर में भी मेमोरी है, और वो मेमोरी को एक्टिवेट करने के लिए इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत पड़ती है। तो कंप्यूटर को चालू करने के लिए हम इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई देते हैं। इसी तरह जो यूनिवर्सल डिवाइन माइंड हमारे अंदर आता है वो भी एक इलेक्ट्रिसिटी का काम करता है कि जिससे ब्रेन एक्टिवेट हो और उसके अंदर मेमोरी जो है वो चालू हो जाए, जिससे हम नॉर्मल जीवन जी सके। तो जो वर्ड, ये वर्ड है उसका भी, क्योंकि आप कौन सी सिस्टम में, जब तावरिया जी की सिस्टम में आप माइंड की बात करोगे तो ये क्लियर होना ज़रूरी है कि माइंड एक ये चीज़ है और ब्रेन अलग चीज़ है। दूसरी सिस्टम के अंदर माइंड जो है वो एक कोई एक ऑब्जेक्ट के रूप में बताया जाता है और सालों से ऐसा माइंड के बारे में चलता आया है। तो नॉर्मल कोर्स में हम इसी तरह सोचते हैं, पर तावरिया जी की सिस्टम में एक ये क्लैरिटी होनी ज़रूरी है। तो इतना तो हमने आगे देखा था। आगे अब देखते हैं। और लास्ट पॉइंट उन्होंने बहुत अच्छा बताया था पेज नंबर 298 के ऊपर कि जो व्यक्ति यहाँ तक पहुँच जाता है थ्री बी पे, वो व्यक्ति जो है वो आ, दिखने में तो ऑर्डिनरी ह्यूमन बीइंग जैसा लगता है, पर वो कोई डिफरेंट स्पीसीज ऑफ ह्यूमैनिटी का आ, योगी और एक मास्टर, एक गुरु या योगी वो व्यक्ति बन जाता है। जब थ्री बी पर कोई पहुँचता है तब वो योगी बन जाता है, या सच माने में जो सही गुरु जो है, जो पहुँचा हुआ गुरु जिसको कहते हैं, ऐसा वो व्यक्ति, क्योंकि वो खुद ये पूरे का पूरा PRATYAHAR का स्टेज से पसार हुआ है और उसमें क्या-क्या घटित होता है और आगे भी जो धारणा ध्यान समाधि है उसका भी वो अनुभव लेता जाता है। तो ये लास्ट लाइन बहुत इम्पोर्टेंट थी कि यहाँ तक व्यक्ति इतनी हाइट पर पहुँच जाता है।
अब आज का पढ़ते हैं purpose of birth and death, page number 298. All this is done consciously under care of the great guide and after developed practices over many lives. This is normal, though some special cases make very fast progress, during which the disciple is now able to discard his old and worn out body consciously and take on a fresh body consciously. तो ये जो है, ये सब कुछ जो है वो ग्रेट गाइड, मतलब जो हमारा जो अंदर का आत्म तत्व है, ट्रांसेंडेंटल टीचर, उसके मार्गदर्शन में अब साधक यहाँ तक पहुँचता है। तो कॉन्शियसली यहाँ तक जो उसने किया है उसके, और ये तो कितने जन्मों तक इस तरह प्रैक्टिस करनी पड़ती है। शायद कोई ऐसी आ, कोई दुर्लभ व्यक्ति होती है कि जो बहुत फास्ट प्रोग्रेस करके एक ही जन्म में शायद यहाँ और इससे भी आगे जा सके, ऐसा बहुत रेयर बनता है। पर नॉर्मल साधक को बहुत लंबा समय यहाँ तक पहुँचने में लेना पड़ता है। और यहाँ तक पहुँचता है, फिर साधक एक पॉइंट के ऊपर ये जो पुराना जो बॉडी है उसको वो छोड़ देता है और फिर कॉन्शियसली कॉन्शियसली उसको छोड़ता है और कॉन्शियसली ही वो नया जन्म धारण करता है। तो थ्री बी तक पहुँचने पहुँचते पहुँचते उसके अंदर ये भी एक कैपेसिटी आ जाती है कि वो जब चाहे तब कॉन्शियसली अपने देह को छोड़ सकता है। और अगर कॉन्शियसली देह छोड़ा है तो उसके उस, उसको एक राइट मिलता है कॉन्शियस बर्थ का। तो फिर वो जब जन्म, कहाँ जन्म लेना है, कब लेना है, आ, कितने लंबे समय के बाद, ये सब वो खुद तय करता है। और यहाँ भू में लेना है, भुव में लेना है, स्व में लेना है, आ, वो उसकी अंदर की स्थिति के मुताबिक वो तीनों लोक में आ, या फिर भू और भुव में वो सात सात सब स्टेजेस के अंदर या स्व के शुरुआत के सब स्टेजेस के अंदर वो कहीं भी जन्म ले सकता है। These are various, various steps that point out such individual as one of their kind, a different species, and only after all this is done is only ready for the next important and yet more difficult step of dharna. तो जो ये इतने स्टेप्स लेके व्यक्ति जो है वो एक अलग मानव जाति बन जाती है, एक डिफरेंट काइंड ऑफ स्पीसीज बन जाती है। और ये इतना करने के बाद वो धारणा के स्टेज के ऊपर जाएगा। तो यहाँ तक थ्री बी से PRATYAHAR यहाँ उसका समाप्त होता है।
और यहाँ तक पहुँचते पहुँचते जैसे कि वो देखने में तो हमारा जैसा ही ह्यूमन बीइंग होता है, पर बिल्कुल एक अलग जगत का व्यक्ति हो, ऐसी व्यक्ति वो बन जाती है अंदर से। At this stage detachment of the astral body from the physical body is practiced every night over a period of time and mastered. तो ये तो हमने शुरुआत में ही देख चुके हैं, ये चैप्टर शुरू किया था तभी कि भाई ये इसको रात को रोज रोज रात को वो एस्ट्रल बॉडी की जो separation of the astral body जो है उसकी साधना चालू हो जाती है PRATYAHAR के शुरुआत से ही, जिसमें वो रोज रात को उसका फिजिकल बॉडी सो जाता है, नींद में, गहरी नींद में भी हो सकता है, पर उसका जो एस्ट्रल बॉडी है वो फिजिकल फिजिकल से अलग होके फिर वो पूरे ब्रह्मांड में जहाँ जहाँ जो जहाँ उसको जाना है वहाँ जाके वो फ्रेश नॉलेज ले सकता है। इसलिए हमने ये भी देखा था कि वो पृथ्वी के कोर तक भी पहुँच सकता है वो एस्ट्रल से, और ये पृथ्वी क्या है, उसके अंदर क्या क्या है, वो सब कुछ वो फर्स्ट हैंड नॉलेज, और जो साइंस को भी नहीं पता हो ऐसी चीज़ वो अपने एस्ट्रल बॉडी के ये ट्रैवलिंग के दौरान वो सब कुछ जान सकता है। Separation of the two bodies and returning them with ease, so that the senses no longer flow automatically from the primary body into the sense organs of the physical unless permitted. तो ये जो है ये सेपरेशन ऑफ टू बॉडी का वो प्रैक्टिस करता है और जैसे प्रैक्टिस बढ़ती है इस तरह इससे वो आराम से फिर वापस भी आ सकता है, जैसे जाता है इसी तरह फिर आके दोनों बॉडी धीरे से जॉइंट हो जाते हैं। ये साधना में एक बहुत इम्पोर्टेंट बात यह है कि जब ये इस तरह का प्रैक्टिस चलती है तो वहाँ एकदम शांति होनी चाहिए, वहाँ कोई डिस्टर्बेंसेस नहीं होने चाहिए और ख़ास करके कोई ज़ोर से आवाज़ नहीं आनी चाहिए या एक धमाका ज़ोर से नहीं होना चाहिए। नहीं तो आ, क्या होता है कि एस्ट्रल बॉडी एकदम जल्दी से वापस आ जाता है और वो फिर फिजिकल के साथ अलाइनमेंट इसकी नहीं हो सकती है। तो प्रॉब्लम ये होता है कि आ, उसको थोड़ा डिस्टर्बेंसेस के अंदर क्रिएट होते हैं, कई बार सर दर्द होना वगैरह वगैरह कंप्लेन भी होती है। तो ये जो है इसलिए ये प्रैक्टिस जो है रात को ही खास करनी है और एकदम शांति शांति होती है तभी करनी है, ताकि उसके फिजिकल और एस्ट्रल को कोई डैमेज न हो पाए।
और दूसरी बात ये है कि अब यहाँ तक इसने साथिय PRATYAHAR की साधना कर ली, और PRATYAHAR का एक लक्षण हमने पहले ही देखा था कि भाई जो दो चीज़ है, सेंसिस है और सेंस ऑर्गन्स है, तो ये दोनों को अलग करना वही PRATYAHAR का लक्षण है। इसीलिए कहते हैं ना कि भाई विड्रॉल ऑफ सेंसिस, नॉर्मल भाषा में PRATYAHAR को विड्रॉल ऑफ सेंसिस कहते हैं। तो ये विड्रॉल ऑफ सेंसिस इस मायने में है कि अभी इतनी साधना उसने कर ली है तो वो सेंसिस और सेंस ऑर्गन्स दोनों को अलग भी रख सकता है, और वो पूरे दिन भर में भी, ऐसा नहीं कि वो रात की बात है, साधना की बात है, पर दिन भर में भी ये दोनों को वो जब चाहे, अनलेस परमिटेड, तो वो जब चाहता है तभी ये दोनों मिल सकते हैं, और ये जब दोनों मिलेंगे तब विचार की प्रक्रिया होगी। और दूसरी बात ये है कि अगर जब ऐसा होता है तो सच माने में अंदर डिटेचमेंट क्रिएट होता है। And so a state of total mental detachment is brought about. तो उसके बाद में उसके अंदर ये मेंटल डिटेचमेंट, मानसिक त्याग, मानसिक त्याग, देखो शब्द मेंटल डिटेचमेंट का है, फिजिकल डिटेचमेंट नहीं। लोग घर बार छोड़ देते हैं, जंगल में चले जाते हैं, हिमालय पर चले जाते हैं, आश्रमों में चले जाते हैं, तो ये तो बाहर से छोड़ने से कोई अंदर से थोड़ी छूटता है। हिमालय जाएँगे तो कुछ दिन के लिए अच्छा लगेगा, पर वो अंदर जो मेमोरी पैटर्न पड़ी है उसका क्या, वो तो फिर से जाग जाएगी। अंदर जो वासनाएँ पड़ी है उसका क्या, वो तो वहाँ भी ऊपर आ जाएगी थोड़े दिनों के बाद में, फिर क्या करेंगे। तो ये जो है इसके लिए ये मेंटल डिटैचमेंट आना चाहिए, और ये जब तक ये PRATYAHAR की साधना कंप्लीट नहीं होती है तब इस तरह का मेंटल डिटैचमेंट नहीं आता है। और जिसको मेंटल डिटैचमेंट आ गया फिर उसको क्या फ़र्क पड़ता है कि वो संसार में रहता है कि वो कोई और जगह पर एकांत में रहता है, वो संसार में भी आराम से रह सकता है, क्योंकि उसके माइंड को कुछ छू ही नहीं सकता, उसके माइंड के अंदर कोई प्रलोभन ही नहीं आ सकता है। तो फिर ये वो यहाँ रहेगा तो भी उसको कोई दिक्कत नहीं है। No fuss is made about the superfluous outer detachment. तो यहाँ जो है वो कोई अनावश्यक उपद्रव नहीं होता है, कोई बतंगड़ उसमें नहीं होता है डिटैचमेंट के बारे में, क्योंकि लोग क्या है कि आउटर डिटैचमेंट की बात करते हैं और दिखा भी करते हैं, कई प्रकार के सिंबॉलिक चिन्ह पहनते हैं वगैरह वगैरह करते हैं, और ये ऐसा जैसे कि बताने का प्रयत्न कर रहा है कि भाई हमारे अंदर जो है वो डिटैचमेंट आ गया है, पर उससे कोई लेना देना नहीं है। मेंटल डिटैचमेंट जो है वो जो व्यक्ति के अंदर है वो उसको कोई ऐसा दिखावा करने की भी ज़रूरत नहीं है। और शायद जो दिखावा करते हैं उसके अंदर तो डेफिनेटली ये मेंटल डिटैचमेंट अभी आया ही नहीं है।
To show the world how high minded, clean living and religious one is. तो ये इस तरह का दिखावा करते कि हम तो भाई कितने, हमारा माइंड कितना क्लियर है, उच्च प्रकार का माइंड है, हमारा जो जीवन है, हमारे जो लाइफस्टाइल है एकदम सिंपल है, सादी है, और हम बहुत रिलीजियस आदमी है, धार्मिक व्यक्ति है। इस तरह का दिखावा की यहाँ कोई गुंजाइश ही नहीं है, दिखावा की कोई ज़रूरत भी नहीं है, जिसके अंदर मेंटल डिटैचमेंट आ गया। You would be fooling your own self first before you think you can fool others. तो देखो, जब हम दूसरे को मूर्ख बनाने का प्रयत्न करते हैं तो सबसे पहले तो हमें खुद ही मूर्ख अपने को ही बनाना पड़ता है। अगर दूसरे के बाद साथ हम चालबाजी करते हैं, दूसरे के साथ कुछ भी हम गलत करने जाते हैं, तो पहले तो हमारा सेल्फ है, उसको, उसके, उसके अंदर ही ये चीज़ घटित होती है। तो पहले तो हम इसके भोग बनते हैं, दूसरों को तो बाद में उसकी असर हो या न हो। तो कभी भी हम ऐसा नहीं है कि हम अपनी जात को आ, ये करके आ, दूसरों को फिर हम आ, थक सकते हैं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। पहले तो इसकी असर हमारे अंदर ही घटित होती है। It does nobody, it does nobody any good. तो वो आ, आ, किसी हालत में वो कोई अच्छी चीज़ नहीं है। It, it does, it does nobody any good. तो कोई किसी हालत में वो अच्छी चीज़ नहीं है। In our present day when people talk of dharana and dhyan and sit cross leg and with closed eyes, God knows what they are doing if they have not practiced the prior stages, stage of pratyahar as described herein. यहाँ भी एक वो एक कमेंट करते हैं कि भाई, क्योंकि ये तो एक, वो Tavaria जी खुद एक शब्द वापरते थे कि भाई ध्यान करना आजकल तो एक फैशन हो गया है, ध्यान एक फैशनेबल बोल है, ऐसा उनके लेक्चर में वो कहते हैं। तो ऐसी ही चीज कुछ है, लोग जैसे हलते चलते बोलते रहते हैं, हम तो रोज ध्यान करते हैं, एक घंटा ध्यान करते हैं, आधा घंटा ध्यान करते हैं। तो थोड़ी यहाँ Tavaria जी कमेंट कर लेते हैं कि पता नहीं भगवान जाने वो लोग बैठ के क्या करते हैं, कि जब तक यहाँ ये प्रे-, PRATYAHAR की प्रैक्टिस नहीं की है और उसके पहले वो कुछ करते हैं तो वही जाने कि उसके ध्यान में क्या हो रहा है। और जो प्रयत्न करते हैं वो सब जानते हैं कि हम ध्यान के नाम पर चाहे बैठा रहे, आधा घंटा बैठे, एक घंटा रहे, उसके अंदर, अ, ऑलमोस्ट ऑल द टाइम जो है वो हमारा दिमाग भटकता ही रहता है। वो जो है मेंटल ऑसिलेशन भूत और भविष्य के अंदर हमेशा चालू ही रहता है। तो जब तक ऑसिलेशन है वह तब तक आ, कभी भी ये ध्यान संभवित नहीं है। तो इसके लिए भी हमें बहुत ऑथेंटिक बनना पड़ता है, हमारी जात के साथ ही ऑथेंटिक बनना पड़ता है। ध्यान में बैठते हैं तो ठीक है। अब प्रॉब्लम दूसरा ये है कि ये ध्यान इतना कॉमन शब्द बन गया है कि कोई आंख बंद कर के बैठा है तो भी हम बोलेंगे कि ध्यान, ये ध्यान में बैठा है, या हम कहेंगे कि हम ध्यान में बैठे हैं। हम ही जानते हैं कि भाई हमारा दिमाग अभी कहाँ कहाँ घूम रहा है। और दूसरा ध्यान तो हम हर जगह पर ध्यान शब्द का उपयोग, कोई पढ़ता है तो बोलते हैं कि ध्यान से पढ़ो तुम, गाड़ी चलाते हैं तो भाई ध्यान से गाड़ी चलाओ। तो एक्सटर्नल लेवल पर भी ध्यान शब्द इतना एक कॉमन यूज टू हो गया है, इससे उसका जो डेप्थ है वो अभी चला गया है। पर ध्यान जो है एक अंदर की स्थिति है और PRATYAHAR जब तक नहीं किया है तब तक सचमुच में सच्चा ध्यान लग ही नहीं सकता। When transcendental meditation is advertised like cold coffee and sold like Coca-Cola, we don't know where it will all lead to. अब ये जो किताब TAVARIYA जी ने लिखी थी उस जमाने में ट्रांसेंडेंटल मेडिटेशन जो महर्षि महेश योगी चलाते थे और उसके पूरे इन दुनिया में उसके सेंटर्स चलते थे, और उसकी उस समय इतनी एडवर्टाइज होती थी जैसे कि कॉफ़ी और कोका कोला की तरह, और उसकी तगड़ी फी वसूली जाती थी और तब वो सिखाया जाता था, कुछ मुफ्त में नहीं मिलता था और फॉरेन में उसके डॉलर लिए जाते थे। तो एक टाइम होता है, हर, हर चीज़ का एक समय होता है, हम कहते हैं ना भाई हर चीज़ का एक समय आता है। तो वो एक समय था और बहुत लोगों ने उसके लिए भी बहुत प्रयत्न किया था, बाद में सब धीरे धीरे करके सब खत्म हो गया। तो ये जो सच्चा ध्यान है वो कोई इस तरह की एडवर्टाइज करने वाली चीज़ नहीं है। Godmen are plentiful, heaven is advertised for sale and thousands pay for it and buy. Ultimately God alone knows what. यहाँ भी एक उन्होंने जरा एक कमेंट किया है, क्योंकि गॉडमैन मतलब इतने सारे गुरु और भगवान इतने सारे प्लेंटीफुल हो गए, बहुत सारे लोग भगवान का लेबल लेके या गुरु का लेबल लेके चलते हैं। और heaven is advertise for sale. अभी ये जो थे कि एक ज़माना था कि जो कुछ पहले के ज़माने में पादरी लोग थे, वो यहाँ लोगों को इस तरह कहते थे कि भाई आपको स्वर्ग में जाना है तो हम आपको स्वर्ग में भेज सकते हैं, आप यहाँ कुछ पैसा भर दो तो आप, आपको यहाँ हम टिकट आपको देते हैं और आपको स्वर्ग में आप मरने के बाद आपकी एंट्री हो जाएगी। तो ये भी एक पुराने ज़माने में ये चीज़ भी चलती थी, इसलिए यहाँ लिखा है heaven is advertise for sale and thousand pay for it and buy. और इस ऐसे लोग भी थे, पता नहीं आ, उस ज़माने में कि किस तरह के लोग कोई लॉजिकल माइंड भी नहीं लगाते थे कि ऐसे पैसा भी दे देते थे और इस तरह का स्वर्ग खरीद लेते थे, सोकल वहाँ की कोई सीट खरीद लेते थे। Ultimately God alone knows what. तो ये तो भगवान जाने ये सारा खेल क्या है और ये क्यों ऐसा हो रहा है। पर जब तक प्रॉब्लम क्या है कि दोनों पक्ष में ऐसा है, एक लूटने वाला भी है और एक लुटाने वाला भी है। अब जब तक लुटाने वाला मौजूद है तो लूटने वाले तो कहीं ना कहीं से आ ही जाएंगे। तो ये हमारी जिम्मेदारी रहती है कि भाई हमें क्या करना है और किस तरह किस किस चीज़ को हमें पसंद करना है, और कोई ऑथेंटिक चीज़ हमें लगे तो ही हमें उसमें जाके आगे जाना है। Let not this godman and others give a bad name to yoga practices. The only ये हमारी जो योगा प्रैक्टिस है, जो एक साइंटिफिक वे है, जीवन जीने का एक वैज्ञानिक मार्ग है योगा प्रैक्टिस, उसको बदनाम नहीं देना है। ऐसा कोई गॉडमैनों को, ऐसे भगवानों को, योगा को हम बदनाम होने नहीं देंगे उनके द्वारा। Material knowledge has accumulated by ton on every subject, including religion and philosophy, and many intellectuals have a firm grip on such knowledge and appear very wise and convincing in their statement. But unless one has practiced all this consciously in Pratyahara or other advanced stage, stages and gained experience firsthand, it is to no avail. तो पहली बात यह है कि आज हम जानते हैं कि भाई हर क्षेत्र के अंदर एक जैसे कि आ, ये ज्ञान का तो पूरा एक ये हो गया है, हर जगह से ज्ञान आप ले सकते हो। और अभी तो ये इंटरनेट के ज़रिए भी आप सब कुछ पा सकते हो। इंटरनेट के ज़रिए आजकल तो शिविरें होती है, आपको मेडिटेशन में भी बिठाया जाता है और इंटरनेट के ज़रिए ही आपसे पैसा भी वसूल किया जाता है। ये सब कुछ होता है आज के ज़माने के अंदर, और हर चीज़ के अंदर इस तरह का बहुत सारा मटेरियल नॉलेज अभी एक पब्लिश हो रहा है। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि उनकी एक एक ग्रिप होती है उसके अंदर और वो जब बात करते हैं तो इतनी ऐसे जैसे कितनी गहरी बात है और उनके जो स्टेटमेंट है वो आपको एकदम कन्विंस कर देने वाले स्टेटमेंट होते हैं। आपको ऐसा लगता है कि ना बस यही सच है, उसके अलावा कुछ हो ही नहीं सकता। पर कहते हैं कि जब तक आपने PRATYAHAR और उसके आगे के एडवांस स्टेजेस जो है उसका फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस आपने नहीं लिया है, उसका आपका अनुभव नहीं है, तब तक ये सारी चीज़ें किसी काम की नहीं है। आप चाहे कितने अच्छे वक्ता है, आपके पास कितना सारा नॉलेज है, आप दूसरे गुरुओं को इंटरप्रेट कर सकते हैं, कुछ भी है, पर इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। जब तक आप जो है PRATYAHAR के स्टेज से गुजरते नहीं है और फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस नहीं लेते हैं तो ये सब कोई कोई काम का नहीं है। Knowledge and wisdom are totally apart. अब यहाँ भी एक गड़बड़ हो जाती है। हम जो नॉलेज इतना जो ये फैल चुका है और हम उसको ही विजडम समझ समझते हैं। नॉलेज जो है वो ज्ञान है और विजडम जो है वो एक अंदर की समझ है। नॉलेज जो है वो एक्सटर्नल है, मतलब बाहर से सोर्सेज से हम लेते हैं। विजडम जो है वो हमारे अंदर से जागृत होता है। विजडम आप किसी के पास से विजडम ले नहीं सकते, कोई आपको विजडम दे भी नहीं सकता। नॉलेज दे सकता है, ज्ञान दे सकता है, पर विजडम तो वो आपकी अपनी मालिकी की चीज़ है और वो आपके अंदर से ही वो आ सकती है। इसीलिए नॉलेज और विजडम दोनों अलग चीज़ है। इंटरनेट पर आपको नॉलेज मिल सकता है पर कभी भी विजडम नहीं मिल सकता। Those who have not practiced and realized will go on arguing, arguing for self-hypnosis can create many a trick and even many yogis get wrong impressions. तो इसके लिए फिर व्यक्ति किसी प्रकार का भी आर्ग्यूमेंट तो करती रहती है, जिन्होंने ये प्रैक्टिस नहीं की है वो उसकी बात को मनवाने के लिए लॉजिकल इतनी अच्छी अच्छी बात करेंगे, आपको कन्विंस करने का प्रयत्न करेंगे, पर हकीकत में ये एक सेल्फ हिप्नोसिस है। मतलब हम हमें अपने आप को ही एक हिप्नोटाइज कर देते हैं, हम अपने आप को ही मुग्ध कर देते हैं। इसी तरह हमारा माइंड ट्रिक कर लेता है और एक अपने आप में एक रॉन्ग इम्प्रेशन बना लेता है। वो उसको ऐसा लगता है कि भाई मैं तो अभी पहुँच चुका हूँ, मैं तो रियलाइज रियलाइज व्यक्ति हूँ, एनलाइटन व्यक्ति हूँ। इस तरह का अपने आप में ही अपने लिए एक रॉन्ग इम्प्रेशन व्यक्ति कर लेता है, क्योंकि उसने ये पूरी स्टेज पसार नहीं किया है, इसीलिए ऐसा होता है। अगर ये प्रकार पसार कर लेता तो उसको पता चलता कि अभी और बहुत सारी यात्रा बाकी है।
I bow my head before the immense accumulated worldly knowledge in all faculties and fields, yet I know their limitations. तो यहाँ Tavaria जी ये जो नॉलेज है चाहे बाहर का है फिर भी उसको भी रिस्पेक्ट करते हैं कि भाई ये इतना इमेंस एक्यूमुलेटेड वर्ल्डली नॉलेज है, ये इकट्ठा किया हुआ जो ज्ञान है इतना सारा, वो और अलग अलग फैकल्टी का अलग अलग शाखाओं का है, तो वो उसके लिए आदर भाव व्यक्त करते हैं, पर फिर भी कहते हैं कि मैं इसके लिमिटेशंस क्या है वो भी जानते हूँ, जानता हूँ, क्योंकि उन्होंने जो ज्ञान प्राप्त किया, उन्होंने जो किताबें लिखी, वो ज़्यादातर उनके स्व अनुभव से ही उन्होंने लिखी है। कहीं कहीं का उन्होंने किसी के रेफरेंसेस लिए हैं, और वो रेफरेंसेस लिए हैं वो भी वो कहते थे कि जो मुझे कहना है वो इसी व्यक्ति ने अच्छी भाषा में कहा है, तो इसके लिए मैं इसका ये कोटेशंस वगैरह ले रहा हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि वो जो कोई मानता है उसको वो मैं भी वही मानता हूँ। ये चीज़ पर्टिकुलर चीज़ के लिए वो कुछ किसी के कोटेशंस लेते थे जब उनको अच्छा लगता था। तो ये जो है इस तरह का नॉलेज तो इतना सारा है, पर उन्होंने फर्स्ट हैंड नॉलेज अपने अंदर से लिया था, इसीलिए ये बाहर का नॉलेज का लिमिटेशन भी उनको पता है। अब आगे आता है फॉर्मल प्रैक्टिसेस, पर ये तो काफ़ी एडवांस प्रैक्टिस है, जो लोग फेज फाइव और सिक्स के ऊपर पहुँचे हैं उनके लिए है। और उसके लिए यहाँ Tavaria जी खुद कहते हैं कि भाई उसके पहले उनका जो योग सूत्र है, Yoga Sutra of Sage Patanjali exposition and practices, जो उन्होंने खुद लिखा था, तो उसको आपको पढ़ना चाहिए। और फिर आगे पूरी प्रक्रिया बताती है, प्राण रोटेशन क्या है, प्राण को कहाँ से कहाँ ले जाना है, अलग अलग चक्र के ऊपर प्राण का किस तरह रोटेशन करना है, ये पूरा यहाँ बताया है। पर अभी हमारे लिए ये काम की चीज़ नहीं है, इसलिए हम अब जो तीसरा और अंतिम जो चरण है three C transcendental stage, stage beyond the mind, transcendental stage, नाम ही उन्होंने बहुत बड़ा नाम दे दिया है और नाम से ही पता चलता है कि ये अभी जो अंदर की ये, ये जो थ्री सी की जो स्थिति होगी वो क्या है, बियॉन्ड द माइंड, माइंड के परे की अवस्था की ये इसमें स्थिति बनती है। और ट्रांसेंडेंटल मतलब जो अनुभवातीत है, जो आ, जो माइंड से जो हम अनुभव लेते हैं उससे भी अतीत की ये जो अंदर की एक स्थिति है, इसमें यहाँ नॉर्मल माइंड का, ब्रेन का उपयोग ही नहीं होता है।
There is the process of thinking and there are the ingredients of thinking and together they create thought forms. तो थिंकिंग प्रोसेस जो है वो हम जानते हैं कि भाई विचार की प्रक्रिया जो है और विचार की प्रक्रिया के साथ में उसके कुछ इंग्रेडिएंट्स होते हैं, उसके घटक होते हैं, उसका जो जिसको माइंड स्टफ भी कहते हैं Tavaria जी योग सूत्र के अंदर, तो माइंड स्टफ होता है। ये सारी चीज़ें मिलके एक थिंकिंग प्रोसेस बनती है और उससे हमारा विचार बनता है। ये थिंकिंग प्रोसेस से विचार बनता है। But this constitute the working of the brain computers only, the brain section 1 and 3, uh, A, B, computers of unique nature, though they do not constitute the whole brain. अब ये जो हमने शुरुआत में ही बात की थी कि भाई ब्रेन क्या है और माइंड क्या है, तो यहाँ ये, यहाँ भी यही बात करते हैं कि ये थिंकिंग प्रोसेस जो है उसके अंदर जो है वो हमारा ब्रेन कंप्यूटर काम करता है। और ब्रेन कंप्यूटर के अंदर भी उन्होंने सेक्शन सारे बताए हैं, section 1 and section 3 A and 3 B. अब देखो 3 शब्द जो ये यहाँ है, यहाँ कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, इसलिए उन्होंने ये सेक्शन शब्द लिखा है, उसके साथ में इटालिक में, अ, 1 और थ्री ए बी लिखा है, और ऊपर जो टाइटल है उसमें स्टेज थ्री सी, इसमें 3 फिगर में लिखा है, क्योंकि वो डायग्राम से, वो ब्रेन के डायग्राम से ब्रेन की स्थिति है, अंदर मन की स्थिति, ब्रेन की स्थिति, चित्त की स्थिति, जो स्थिति हम कहें वो स्थिति है। और यहाँ जो है ये ब्रेन के पार्ट है। सेक्शन 1 माने हम जानते हैं कि भाई हमारा जो आगे का कॉन्शियस माइंड है, जिससे हम सारी चीज़ों को पता लगा सकते हैं कॉन्शियसली, और जहाँ हमारे विचार बनते हैं वो जो है वो सेक्शन 1 है। और section three A and three B जो है वो तालुका के पास में जो मेमोरी, जो मेमोरी पूल है, जहाँ की हमारे मेमोरी पैटर्न्स और मेमोरी जो पड़ी हुई है, और थ्री ए के अंदर इस जन्म की मेमोरी और थ्री बी के अंदर अगले अनेक जन्मों की मेमोरी हमारे अंदर पड़ी हुई है। पर नॉर्मली थ्री बी बंद रहता है, थ्री ए से ही हमारा काम चलता है, क्योंकि थ्री, अ, नॉर्मल कोर्स में सामान्य व्यक्ति को थ्री बी ओपन करने अलाउड नहीं है, और वो कर भी नहीं सकता, क्योंकि वो तो पुराने जन्मों की अनेक मेमोरी है, अगर वो खोलता है तो, अ, काफ़ी दिक्कत हो जाती है व्यक्ति के अंदर। तो वो तो कोई बहुत उच्च साधक है, वही थ्री बी के अंदर पुराने जन्मों की स्मृति को करेक्ट करने के लिए वही कोई काम कर सकता है बहुत एडवांस स्टेज के अंदर। बाकी हमारा जो काम है वो अभी हमारे अंदर जो इम्पल्स आता है वो थ्री ए की जो शैलो मेमोरी है उसमें से ही वो आइडेंटिकल मेमोरी ले लेता है और सेक्शन 1 में जाके वो उसका विचार बना लेता है।
पर फिर भी ये होल होल ब्रेन नहीं है, उसके अंदर सब कुछ आ गया ऐसा नहीं है, क्योंकि एक दूसरा भी मार्ग उसके अंदर होते हैं जो एक यूनिक नेचर में है कि जहाँ से हम इम्पल्स को नॉर्मल जो चैनल है वहाँ से नहीं पर दूसरी जगह से भी हम उसको पास कर सकते हैं, जबकि हम ये इम्पल्स को ब्रेन में नहीं दाखिल होने देते तब। These processes of the computers are made possibly make possible by the universal divine mind which flows through every thinking instrument, whether human or subhuman or superhuman, and includes both correct and incorrect thinking process. तो ये जो है कंप्यूटर को तो सब जो जो जीव है वो सबके अंदर इस तरह का कंप्यूटर पड़ा है, चाहे वो मनुष्य के अंदर तो है ब्रेन के रूप में ये कंप्यूटर, पर दूसरे जो उससे निम्न जाति के जो है, मतलब कि पशु जगत है, प्राणी जगत है, इनके अंदर भी ब्रेन होता है, पक्षी के अंदर भी छोटा सा ब्रेन होता है और उसके मुताबिक वो काम करता है। हर प्राणी के अंदर भी ब्रेन होता है और काम करता है। और कोई सुपर ह्यूमन मतलब कि कोई महामानव है जिसने कोई एडवांस एडवांसमेंट प्राप्त के लिए कर लिया है, ऐसी कोई व्यक्ति है, वो भी थ्री ए के स्टेज के तक तो वो भी ये माइंड का उपयोग करता है और थिंकिंग प्रोसेस का भी वो उपयोग करता है। पर ये जो है इसमें ये सारी प्रक्रिया में वो करेक्ट थिंकिंग भी हो सकती है और गलत थिंकिंग प्रोसेस भी हो सकती है। The modern man of today is yet not free from incorrect processes of thinking. अब हमारा प्रॉब्लम ये है कि करेक्ट थिंकिंग क्या है और करेक्ट थिंकिंग प्रोसेस क्या है, किस तरह होती है वो जानते नहीं है। पर जब हम योगा करते हैं तो योगा की प्रैक्टिस के अंदर हम इसको ये कर सकते हैं। तो जो आधुनिक मानव है वो अभी ज़्यादातर इन इनकरेक्ट प्रोसेस ही करता रहता है, क्योंकि उसके अंदर करेक्ट प्रोसेस क्या है, किस तरह करना है, उसका नॉलेज नहीं है, और जिसने योग नहीं किया है वो <clears throat> उसके अंदर ये करेक्ट प्रोसेस हो नहीं सकती है। <clears throat> तो जैसे जैसे योगा की प्रैक्टिस बढ़ती है और अंदर क्लिनसिंग होता जाता है, इससे इतना हमारा जो थिंकिंग प्रोसेस है वो करेक्ट होती जाती है। The flow of UDMM makes the digital clock inside the computer section 1 to note and be aware of time and so of space.
तो ये यूडीएम जो हमारे अंदर आता है, जो यूनिवर्सल डिवाइन माइंड हमारे अंदर आता है, उसके कारण ही हम देश और काल का अनुभव कर सकते हैं। और वो हमारा, वो अनुभव हमारा जो सेक्शन वन है, जो ब्रेन का अगल, अगला भाग, जिसको कॉन्शियस माइंड भी कहता है, कि कॉन्शियस ब्रेन भी साइंस कहता है, तो वो कॉन्शियस ब्रेन जो है, वो कॉन्शियस ब्रेन इसका अनुभव करता है। कॉन्शियस ब्रेन की कामगिरी के कारण ही हम देश और काल का पता चलता है। अभी हम यहाँ बैठे हैं, पढ़ रहे हैं, कितना बजा है, कितना समय हो गया, ये सारी चीज़ जो हमारा जो ब्रेन लग जानता है वो है वो सेक्शन वन आगे वाला हिस्सा, जहाँ Tavaria जी जिसको रजिस्ट्रेशन एरिया भी कहते हैं, या जहाँ हमारे I S M केंद्र आए हुए हैं, तो वैसे ही ये ये होता है। अब यहाँ शब्द दूसरा है डिजिटल क्लॉक। डिजिटल क्लॉक का मतलब ये है कि एक अंदर क्लॉक तो चल रही है, पर टाइम जो है वो दो प्रकार के हैं। एक टाइम जो है वो वर्टिकल टाइम है और दूसरा जो टाइम है वो होराइजेंटल टाइम है। ये डिजिटल जो क्लॉक है वो हमारा होराइजेंटल टाइम, मतलब एक के बाद एक, एक मिनट के बाद दूसरी मिनट, एक घंटे के बाद दूसरा घंटा, एक दिन के बाद दूसरा दिन, तो वन आफ्टर अनदर, इसको डिजिटल क्लॉक कहते हैं। और वो जो टाइम है उसका टाइम जो है वो होराइजेंटल टाइम है। पर कभी-कभी ऐसा होता है कि हम ऐसी स्थिति बनती है जो लोग कोई गहरा ध्यान वगैरह करते हैं तो वो वर्टिकल टाइम में चला वर्टिकल टाइम में चले जाते हैं। वहाँ जैसे कि टाइम स्तब्ध हो गया, अभी वहाँ समय का कोई पता ही नहीं चलता है और वो वर्टिकली वो टाइम के अंदर होता है। वहाँ वो ये एक मिनट के बाद दूसरी मिनट वाला जो है वो इस तरह का डिजिटल टाइम नहीं होता है। वहाँ एक कंप्लीट अवेयरनेस होती है और वो अवेयरनेस के अंदर वो व्यक्ति होती है। उस समय ये टाइम जो है, टाइम का जो ये है वो अलग हो जाता है, दूसरे टाइम के स्केल में चले जाते हैं, उसको वर्टिकल माइंड कहते हैं। तो योग का एडवांस अभ्यास जो है वो हमेशा वर्टिकल टाइम के अंदर होता है और सामान्य जीवन हम जीते हैं वो ये होराइजेंटल टाइम या डिजिटल टाइम के अंदर हम जीते हैं। With the awareness of time and space, one becomes aware of here and there, now and then, myself and the other person and or things. तो ये इसी के कारण ये जो ये जो समय है, समय और काल जो है, उसके कारण ही हम अलग हर एक व्यक्ति, हर एक चीज़ या व्यक्ति को हम अलग-अलग देख सकते हैं। यहाँ या वहाँ ये व्यक्ति या मैं या कुछ और चीज़ें, ये सब जो है जो डिवीज़न, कहने का मतलब जो डिवीज़न क्रिएट करता है वो जो है वो हमारा टाइम जो है वो डिवीज़न इस तरह का क्रिएट करता है। ये होराइजेंटल टाइम जो है वो डिवीज़न क्रिएट कर सक करता रहता है।
Thus a fascinating world is created which is in fact a fictitious world. अब ये समय क्या करता है, एक गड़बड़ कर देता है कि आ, वो एक काल्पनिक जगत को निर्माण कर लेता है। हालाँकि जिस जगत को हम सच मान रहे हैं उसको योग या अध्यात्म काल्पनिक जगत ही कहते हैं। तो काल्पनिक जगत का मतलब ये है कि जो हमें आज जो हमारी इंद्रिय से इंद्रियों से देखते हैं और सच लग रहे हैं, बाद में जब एक एडवांसमेंट आता है तब पता चलता है कि ये तो फॉल्स है, ये सच है ही नहीं, ये तो हमारी कल्पना है और हमारे इस तरह देखने का नजरिया है, इसीलिए हमें ऐसा लगता है। तो ये एक समय जो है इस तरह का एक फैसिनेटिंग वर्ल्ड बना देता है, एक मोहक जगत बना देता है जिसके अंदर हमें सारे चीज़ों के ऊपर आकर्षण होते हैं और हम कल्पना करते हैं हर एक चीज़ की। मतलब खाली माइंड की कल्पना, ब्रेन की कल्पना की बात नहीं है, पर जो चीज़ हम देखते हैं वो चीज़ हमें सच लगती है, ये भी एक कल्पना है। क्योंकि इंद्रिय के परे के ऊपर, इंद्रिय के परे पर भी एक जगत है, वो अभी हमें पता नहीं है। और जब हम उस स्टेज के जहाँ क्या ना बियॉन्ड द माइंड, तो इंद्रियों के परे जब जाते हैं व्यक्ति तब उसको लगता है कि भाई ये तो आ, अब तक मैं जी रहा था वो तो फिक्टिशियस वर्ल्ड के अंदर जी रहा था, काल्पनिक माइंड में जी रहा था। और इसीलिए महर्षि पतंजलि ने पाँच वृत्तियाँ बताई है, प्रमाण, विपर्य, विकल्प, निद्रा, स्मृति। इसमें विकल्प का मतलब ही यही है कि काल्पनिक जो है उसको ही विकल्प। तो जो वृत्ति बनती है वो काल्पनिक वृत्ति है, विकल्प। To further help in such a grasp, each person is given sense, senses which make this uh, fictitious world look so very true and natural that the very thought that this world is fictitious is laugh at. अब प्रॉब्लम ये है कि अगर आज हम किसी को कहें कि भाई ये हम जो जगत में जी रहे हैं वो तो काल्पनिक जगत है, तो कोई हमारे पर हंसेगा कि ये क्या बकवास कर रहे हो तुम, काल्पनिक जगत क्या, मैं आँख से ये पेड़ को देख सकता हूँ, आँख से मैं ये मकान को देख सकता हूँ, सब कुछ देख सकता हूँ, तो ये कल्पना कैसे? पर ये क्योंकि वो इससे परे की चीज़ है, वो जब तक हमारे अनुभव में नहीं आता है तब तक इस तरह की फीलिंग हमेशा रहती है। और ये जो सेंसिस हमें दी गई है वो सेंसिस के द्वारा इस तरह का हमें पाँच इंद्रियों जो है उसके द्वारा ये हमें काल्पनिक जगत का अनुभव होता है।
How can it be otherwise? तो उसके अलावा क्या हो सकता है? Sage Patanjali's Yoga Sutra tells us a lot as to how incorrect thinking can be changed into correct thinking. But even should thinking be correct, it is instrumental in dragging us deeper into the fictitious world made more realistic by our senses. तो पतंजलि महर्षि ने भी योग सूत्र के अंदर और Tavariya जी ने उनके योग सूत्र के अंदर ये इनकरेक्ट जो थिंकिंग है इसको किस तरह करेक्ट किया जाता है, बदला जाता है, वो प्रक्रिया या इसकी साधना बताई हुई है। और ज़्यादातर जो हम कर रहे हैं वही साधना से आगे जाके ये करेक्ट थिंकिंग डेवलप होता है। पर मान लो कि अ, अगर हमारा थिंकिंग करेक्ट हो जाए, अ, फिर भी ये जो है वो जो वर्ल्ड जो है वो तो हमें ये ऐसा फिक्टिशियस ही दिखेगा, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमारी जो सेंसेस है वो इस वर्ल्ड को ऐसा रियलिस्टिक बनाता है, ऐसा जैसे कि वो सचमुच में ऐसा ही है, ऐसा हमें आभास कराता है, प-, ये सेंसेस के कारण होता है। तो थिंकिंग करेक्ट है या नहीं है, फिर भी इंद्रिया तो इसी तरह काम करेगी। अगर थिंकिंग करेक्ट हो जाएगा तो भी प्रॉब्लम ये है कि सेंसेस तो हमें ये पूरे जगत को रियलिस्टिक ही बताएगा। The enjoyment of this fictitious world through our senses has over the past eternities created an unending measure of past memory patterns, and we do not come out of this eternally eternal play of memory patterns. तो ये एक, अ, इटर्नल प्ले है। किस चीज़ का इटर्नल प्ले है? एक शाश्वत, अ, रमत है मेमोरी पैटर्न की। देखो सब कुछ है, हमारा जीवन जो है पूरा निर्भर मेमोरी के ऊपर ही है। अगर हमारी मेमोरी चली जाती है, अ, तो हम कुछ कुछ जान नहीं सकते, न समझ सकता है। तो मेमोरी इसलिए ये डेथ के चैप्टर में Tavariya जी लिखते हैं कि भाई जिनके लिए आप रो रहे हो कि ये मेरी फलाने फलाना व्यक्ति मर गया, तो वो तो आपकी मेमोरी है हकीकत में, क्योंकि अगर ये मेमोरी नहीं है कि ये ये व्यक्ति कौन है तो आपको कुछ महसूस ही नहीं होगा। तो ये जो पूरा खेल है वो हमेशा एक मेमोरी का ही है, और मेमोरी को हम जाने अनजाने में इतना महत्व दे देते हैं। और इसके और, अ, ये जो पास्ट मेमोरी का पैटर्न जो है, इसके लिए ये फिक्टिशियस वर्ल्ड हमें पकड़ के रखता है। ये इस, इस, इस जगत में हमें जीना है तो मेमोरी का हमें उपयोग करना पड़ता है, और सेंसेस वो मेमोरी के द्वारा हमें ये जगत जैसे पूरा वास्तविक जगत है इस तरह का हमें दर्शन कराता है।
और ये सब बहुत जन्मों जन्म से पास इटर्निटीज है, कितने जन्मों हम अब तक ले चुके हैं, तब तक में हमने इतनी लाखों करोड़ों मेमोरी पैटर्न्स इकट्ठे किए हैं और वो उससे हम कभी भी बाहर नहीं आ सकते। वो इटर्नल प्ले हमेशा चालू ही रहता है, एक जन्म के बाद दूसरे जन्म, दूसरे जन्म के बाद अनेक जन्मों तक ये इटर्नल प्ले चालू रहता है। It has now become the eternal play of God and nature's video cassette in full color within us. तो पहले जो वीडियो कैसेट आती थी, अब तो खैर वो सब तो गया, पर वो जो वीडियो कैसेट में कैसा कलरिंग जगत हमें सब चीज़ कलरिंग दिखती थी, जैसे कोई एक फिल्म देखते हैं तो सब चीज़ कितना ऐसा रियल लगता है हमें। हम कभी कभार तो अपने आप को हम भूल जाते हैं कि इतना ये फिल्म के अंदर, पिक्चर के अंदर डूब जाते हैं तो इतना रियल लगता है। पर ये तो एक छलावा है, क्योंकि उस समय जो हम उसमें डूब जाते हैं इसके लिए हमें एक ऐसा फील होता है। और ये इटर्नल प्ले भगवान का जो बनाया हुआ इटर्नल प्ले है वो इस तरह हमेशा हमेशा काम करता रहता है। If enjoying a television show or a video cassette is real life or the real world, by all means do continue. अब यही तो है कि हमें तो ये जगह थी बिल्कुल रियल लगता है और हम किसी भी हालत में छोड़ने को लिए इसको तैयार नहीं है। तो यहाँ वो कहते हैं कि भाई अगर आपको लगता है कि आप जो जी रहे हैं और आप जब जी जो दृष्टि से जी रहे हैं वही आपको सच लग रहा, लग रहा है और एकमात्र सच है, तो फिर इसी तरह जियो। दूसरा भी कोई जीवन हो सकता है, दूसरी भी कोई दृष्टि हो सकती है, आ, वो फिर आप उसको भूल जाओ और जिस तरह जी रहे हैं उसी तरह जियो। और ऐसा ही होता है, पूरा का पूरा जगत जो है वो किस तरह जी रहा है, उसको ये पूरे जो है ये इसको रियल मान के ही जी रहा है। और हम भी इसी तरह जी रहे हैं, चाहे हम पढ़ रहे हैं ये बात कर रहे हैं वो अलग बात है, पर जब हम व्यवहार करते हैं तो जैसे कि किसी को सौ रुपया दिए और उसका जो चेंज चाहिए तो हम कहीं वहाँ छोड़ के नहीं चले जाएँगे, वहाँ खड़े रहेंगे, क्योंकि वही रियल है हमारे लिए तो। But we know it is not so, पर हकीकत में ऐसा नहीं है। देखो जिन्होंने ये कुछ परे की चीज़ को देखा है, परे की चीज़ का अनुभव किया है, यही ऑथेंटिकली इस तरह कह सकते हैं और आ, बात कर सकते हैं। बाकी तो सामान्य आदमी ये ऐसा कह भी नहीं सकता।
Why then indulge in this, indulge in uh, this God and nature given eternal video cassette and think that it, it must be real life or the real world? तो फिर हमें इसके अंदर इतना क्यों डूब जाना है, इतना इंडल्ज क्यों हो जाना है इसके अंदर, आ, क्यों हम इतने ये हो जाते हैं, एनग्रोस हो जाते हैं कि आ, दूसरी कुछ इससे भी कुछ हो सकता है और वो हम कभी सोच भी नहीं सकते हैं। Sage Patanjali then proceeds to instruct us. If we are convinced that it is all a play of a video cassette as to how we can bring an end to this eternal play consciously, that is go beyond page 1, 2 and 3a. तो पतंजलि महर्षि ने जो योग सूत्र में जो कुछ बताया है वो यही बताया है कि जो ये वीडियो कैसेट में हमें जो ये रियल वर्ल्ड दिख रहा है तो उसके ऊपर किस तरह निकलना है, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि diagram three, diagram one, two and three A, ये चीज़ों से हमें ऊपर उठना पड़ेगा, क्योंकि आगे देखा हमने कि ये तीनों चीज़ें ही हमारे ब्रेन प्रोसेसेस चालू रहती हैं। तो जब तक ब्रेन प्रोसेस चालू रहती है तब तक हमें सब कुछ रियल महसूस होगा। अगर इसके ऊपर उठना है तो हमें ऊपर के स्टेज में जाना पड़ेगा, और पतंजलि महर्षि ने ये सब कुछ योग सूत्र के अंदर बताया हुआ है। Our progress from one state to another is scholarly expressed by Sage Patanjali in his Yoga Sutra. तो महर्षि पतंजलि ने ये पूरा जो प्रोग्रेस है one to two, two to three A, three A to three B and three C, पूरी प्रक्रिया जो है वो प्रोग्रेस का बहुत विद्वत्तापूर्ण ढंग से स्कॉलरली उसको उन्होंने सब ये बताया हुआ है योग सूत्र के अंदर। The diagram one, two and three A show how from crude automatic reflex action with violent emotion and sex and cunning intellect we proceed to a state of logical thinking with uh, emotional and sex refined. तो ये प्रक्रिया आगे उसमें बताई है कि किस तरह क्या करना है। अभी जो है जो डायग्राम वन, टू और थ्री ए के अंदर जो है वो आ, जो पहले जो है हमारी जो क्रूड जो है ये हमारे इमोशंस और सेक्स वगैरह जो क्रूड है और वायलेंस है और ऑटोमेटिक रिफ्लेक्स एक्शन हमारे अंदर चालू रहता है, इसके, इसके ऊपर से उसको हमें शूट करना है, रिफाइन करना है और इसके धीरे धीरे करके उस, इसके ऊपर जाना है। तो मतलब ये है कि वन से टू, टू से थ्री है और फिर आगे जाना है, क्योंकि ये जो खास करके वन और टू के अंदर तो क्या है कि ये जो यहाँ बताया इस तरह क्रूड और ऑटोमेटिक रिफ्लेक्स एक्शन ही हमारे अंदर चलते रहते हैं और इमोशन और सेक्स जो है वो भी इतने वायलेंट होते हैं और इंटेलेक्ट जो है वो भी हमारी कनिंग होती है, धूर्त होती है, चालाकी करती रहती है, हमारी इंटेलेक्ट हमारे साथ ही चालाकी करती रहती है। तो ये सारी चीज़ें धीरे धीरे करके जैसे ही रिफाइनमेंट अंदर होता है तब तब ये सब कम होता जाता है और रेशियो भी बदलता जाता है I S M कैंड्रो का। The intensity ratio change from two four eight two to five two two one, but even so we are still indulging in thinking. तो ये तो थिंकिंग तो थ्री ए तक चालू ही रहेगा अनलेस जैसे हमने आगे प्रोसेस देखा कि भाई किस तरह उसको तालुका को वाल को बंद कर देना है, वो जब तक नहीं आएगा तब तक तो ये प्रक्रिया चालू ही रहेगी और हम थिंकिंग प्रोसेस के अंदर इन इन्वॉल्व या इंडल्ज होते रहेंगे, चाहे वो कितनी भी करेक्ट थिंकिंग प्रोसेस क्यों ना हो। Thinking of any sort, however noble or scholarly, is merely an automatic uh, mechanical process of the computers, and all such expressions are but the but the output of the data fed in at some time or the other. तो ये जो पूरी प्रक्रिया जो है आ, ये थिंकिंग की, वो चाहे कितनी भी नोबल है, उम्दा है या फिर स्कॉलरली वो एक विद्वत्तापूर्ण है या किसी तरह की उच्च प्रकार की है, वो ऑटोमेटिक मैकेनिकल प्रोसेस ही है। ये कंप्यूटर जो ब्रेन कंप्यूटर है उसकी ऑटोमेटिक मैकेनिकल प्रोसेस ही है, चाहे वो कितनी भी एडवांस क्यों ना हो। और आ, क्यों ये है? क्योंकि हमने ऑलरेडी उसके अंदर जो डेटा फीड किया है उसके मुताबिक ही आ, वो थिंकिंग प्रोसेस चलती रहेगी। जिसका जैसा डेटा ऐसी उसकी थिंकिंग प्रोसेस। तो व्यक्ति जीवन के अनुभवों के अंदर साथ साथ में डेटा फिट करता रहता है। जिन लोगों को जीवन में कटु अनुभव होते हैं, खराब अनुभव होते हैं, तो अनफॉर्चुनेटली उनका ब्रेन कंप्यूटर के अंदर इस प्रकार का डेटा फीड हो जाता है और फिर इसके बाद में उनका बिहेवियर भी ऐसा हो जाता है। और जो लोग साधना करते हैं, सत्संग करते हैं, अच्छा पढ़ते हैं, इन लोगों के अंदर चाहे वो भी देता ही है, फिर भी कम से कम इतना है कि उनके अंदर ये जो है वो प्रोसेस तो वही रहेगी, पर उनके अंदर एक अच्छापन इस तरह दिखाई देगा। तो जो ये जो मेमोरी अंदर जाती है, फीडिंग जो है, इसी तरह व्यक्ति जीवन गुजारता है।
A good man, a normal man, a primitive man, a bad man are all equally mechanical and equally interchangeable if the data that is fed in their computer is changed over a period of time. अब व्यक्ति चाहे कि, कि, कैसी भी है, वो अच्छी है या बुरी है या पुराने जमाने जंगली टाइप की है, प्राइम प्रिमिटिव आदिकाल की है, पर वो उसकी जो मैकेनिकल जो ये है वो वो डेटा जो है वो उसके मुताबिक वे व्यक्ति जिएगी। अब ये डेटा जो है उसको चेंज किया जा सकता है। तो एक व्यक्ति जो खराब है, जैसे कि भाई हमारे धर्म की रचना किस तरह हुई और क्यों हुई, कि जो आदि मानव था, जो पशु की तरह जी रहा था, उसके अंदर एक अच्छा नया एक आ, क्या कहते हैं, नया डेटा जो है वो ये फिट किया जाए ताकि ये जो इस तरह का जीवन जीता है उससे थोड़ा अच्छी तरह जीवन जिया जाए। तो है, है तो ये चीज़ डेटा की ही है, किसी व्यक्ति को बदलना है मतलब इसको डेटा को बदल दो, पर ये सारी चीज़ ये रमत तो है, ये तो इटरनल प्ले का ही भाग बन जाएगी। जिस दिन आपको इन सबसे ऊपर उठना पर आप चाहोगे उस दिन ये सारे चीज़ को बंद करके थिंकिंग प्रोसेस को ही बंद करके फिर ऊपर उठना पड़ता है। तो ये जो है ये सारा मामला जो है वो डेटा डेटा का है, अंदर क्या डाल रहा है, जिसको हम सत्संग कहते हैं वो क्या है। सत्संग में भी हम कोई सारी चीज़ को पकड़ लेते हैं, पर वो क्योंकि इससे ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता है। ये क्या है कि माइंड के अंदर थोड़ा का एक करेक्शन आता है। हम अच्छा पढ़ते हैं, कुछ सत्संग करते हैं, कुछ करते हैं, तो माइंड के अंदर एक करेक्शन आता है, अच्छी थिंकिंग प्रोसेस बनती है, फिर भी ट्रांसफॉर्मेशन नहीं होता। ट्रांसफॉर्मेशन के लिए तो साधना या योग ही करना पड़ता है, उसके द्वारा ही ट्रांसफॉर्मेशन हो सकता है। हम किसी हमारे अंदर ये हमारा कंप्यूटर को थोड़ा बहुत हम मॉडिफाई कर सकते हैं, उसको अपग्रेड कर सकते हैं, पर आफ्टर हेल तो वो फिर भी कंप्यूटर कंप्यूटर ही है। और इसीलिए फिर व्यक्ति व्यक्ति में डिफरेंस इतना पड़ता है। एक व्यक्ति के अंदर अच्छा डेटा पड़ा है, दूसरे अंदर आ, बुरा डेटा पड़ा है। तो इस तरह हमारा ब्रेन का कंप्यूटर काम करता रहता है। और एक 1966 में क्लिंट ईस्टवुड की एक फिल्म आई थी, उसका यही टाइटल था, the good the bad and the ugly. तो उसके अंदर तीन प्रकार के व्यक्ति बताते हैं, पर वो सब बात तो है डेटा की आफ्टर ऑल।
Hypnosis is one of the method of doing this. अब इस तरह अलग अलग मेथड का उपयोग किया जाता है। उसमें एक मेथड हिप्नोसिस है। हम जानते हैं हिप्नोसिस सम्मोहन विधियाँ, लोग बहुत सारे हिप्नोटिस्ट, प्रोफेशनल हिप्नोटिस्ट भी होते हैं। वो कुछ आपको थोड़े से ट्रांस में ले जाके आपके अंदर नए प्रकार के कुछ कुछ विचारों को डाल देते हैं, एक नया डेटा को फीड कर देते हैं ताकि आपको टेम्पररी थोड़ी राहत मिले। जैसे जी कोई व्यक्ति को बहुत डर लग रहा है तो हिप्नोटिस्ट कुछ समय के लिए ऐसा कर सकता है, उसके अंदर निर्भयता का थोड़ा डेटा डाल देगा तो थोड़ा समय चलेगा, पर वो सब लंबे समय नहीं चलता है क्योंकि वो अपने आप से अंदर से सुधार नहीं आया है, वो किसी के द्वारा कुछ किया गया है। और इसके अलावा एक दूसरा भी है कि brain wash, brain washing, indoctrination is another. तो इस तरह की हिप्नोसिस, ये ब्रेन ब्रेन वॉशिंग शब्द तो हम जानते हैं, किसी का ब्रेन वॉश कर देते हैं, हम शब्द भी प्रयोग करते हैं, मतलब किसी के दिमाग के अंदर और चीज घुसा देना है एक के बदले में, ये ब्रेन वॉश करना कहते हैं। Is another, and there are many more methods, both crude and sophisticated, to bring about such a desired result. तो इस तरह का कुछ डेटा में फेरफार करना है तो कुछ अलग-अलग मेथड का उपयोग करके, उसमें कुछ क्रूड है, बहुत अशिस्त अनगढ़ जैसी पद्धति भी होती है और कुछ सोफिस्टिकेटेड होती है, विकसित पद्धति होती है, और इस तरह टेम्पररीली एक डिजायर्ड रिजल्ट को लाया जाता है, पर वो लंबा समय नहीं चल कर, चलता है। जो, जो साधना से जो एक अंदर करेक्शन आता है वही टिके रहता है लंबे समय तक। तो यहाँ हमारा समय एग्जैक्ट छः बज गए, बज रहे हैं, तो यहाँ हम रुक रहे हैं। आ, एक दो मिनट के लिए किसी को कोई सवाल है तो पूछ सकते हैं। मैं यहाँ से अनम्यूट करता हूँ। बोलिए, किसी को कोई सवाल है? अनम्यूट तो हो गया कि नहीं? मुझे
हेलो।
हाँ राजू भाई
हाँ जी, Good evening sir.
बोलो। Good evening,
હા
बोलो बोलो।
એક આપણે જે આપણા જે ન્યુરોલોજીના પ્રોબ્લેમ, આપણે અલ્ઝાઇમર એક ડિસીઝ આવે છે.
हम्म
અલ્ઝાઇમર
અવાજ કટ થાય છે તમારો.
અહીંયા એક આપણો એક ડિસીઝ આવે છે.
હા હા સમજુ છું અલ્ઝાઇમર સમજુ છું, આગળ બોલો.
એક ડિસીઝ તો એમાં એક્ઝેક્ટલી मेमोरी चली मेमोरी चली जाती है ना, तो वो क्या?
नहीं नहीं ऐसा एक्चुअली Tavariya जी ने क्या बताया कि लाखों जन्मों तक मेमोरी रहती है। वो हमने अभी क्या देखा कि सेक्शन थ्री बी के अंदर हमारी जन्मों जन्म की मेमोरी रहती है। कभी एक बार मेमोरी का जन्म हुआ वो कभी भी मरती नहीं है, लाखों जन्म तक वो मेमोरी रहती है अगर आप पास में जा, जाओ तो।
जी जी।
पर ये अल्जाइमर तो एक डिसीज है, उसके अंदर आ, व्यक्ति को क्या होता है, वो शॉर्ट टर्म मेमोरी उसकी चली जाती है। शॉर्ट टर्म मतलब कि अभी वो, वो जो कर रहा है प्रेजेंट मोमेंट के अंदर वो जल्दी भूल जाता है, उसने चीज़ कहाँ रखी है वो भूल जाएगा, ऐसा छोटी मोटा। पर जो प-, पुराना चीज़, पुरानी जो मेमोरी है वो उसको अभी भी याद है। 25 साल पहले क्या था, उसकी शादी में उसने क्या पहना था, आ, उस समय क्या खाया था, वो चाहे 25 साल पुराना हो वो भी उसको याद रहेगा। तो अल्जाइमर तो एक डिसीज है और डिसीज के अंदर शॉर्ट टर्म मेमोरी जो है वो सप्रेस हो जाती है, वो, आ, उसको हम रिकॉल नहीं कर सकते हैं। और इसीलिए, आ, ये, ये अल्जाइमर मेमोरी में, अल्जाइमर डिसीज के अंदर इस तरह का मेमोरी का प्रॉब्लम आता है। इससे ये यहाँ जो हम बात कर रहे हैं उससे कुछ लेना देना नहीं है।
अच्छा अच्छा, ओके सर, ओके, thank you.
हम्म, ओ-, ओके,
Hello.
हाँ बोलो।
હા સર, મારે બે ત્રણ પ્રશ્નો છે, બે વખત પ્રશ્નો પૂછતા ને સર.
हाँ हाँ બોલો બોલો.
तो एक तो ये कि ध्यान के तो कई सारे प्रकार हैं, तो सब में वो अठारह सौ वाली सर्किट पूरी होती है?
શાનો નહીં સંભળાયું નહીં ક્લિયર, શું ફરી બોલો.
ध्यान, ध्यान सब ज्यादा, हाँ ध्यान ज्यादा प्रकार के होते हैं, सब अलग अलग प्रकार के, तो उसमें में अठारह सौ की वो अठारह सौ वाली सर्किट पूरी होती है उसमें?
ધ્યાન, हाँ हाँ हाँ, नहीं पहली बात तो ये है कि, अ, अ, ध्यान में दो, दो बात समझनी है। एक ध्यान जो है वो टेक्निक है, वो टेक्निक आपको बहुत सारी टेक्निक मिल सकती है। और दूसरी चीज जो यहाँ योग के अंदर जो है वो एक स्टेज है, धारणा ध्यान समाधि, ये जो है ना वो स्टेज कहते हैं। स्टेज मतलब कि अंदर की स्थिति। तो टेक्निक को आप फॉलो कर रहा है तो वो भी ध्यान है कि भाई मैं ये, अ, कोई पर्टिकुलर टेक्निक फॉलो कर रहा हूँ, नाक, नाक से श्वास क्या आ रहा, आ रहा है वो जा रहा है, या हम प्री सेंसिंग मेडिटेशन करते हैं, ऐसी छोटी मोटी वो सारे टेक्निक है। उससे ये जो पतंजलि, महर्षि पतंजलि का जो अष्टांग योग में जो ध्यान है, जो सातवां अंग, उससे कुछ लेना देना नहीं। तो हमेशा ये एक क्लैरिटी रहनी चाहिए कि ध्यान हम शब्द प्रयोग करते हैं तो ध्यान टेक्निक के बारे में बात करते हैं कि ध्यान स्थिति के बारे में बात करते हैं, बराबर। तो यहाँ योग सूत्र के अंदर स्थिति के बारे में बात है, नॉर्मल कोर्स में जो बात होती है वो टेक्निक के बारे में होती है, बराबर।
ओके ओके। और तो दूसरा एक कि PRATYAHAR पर पहुँचने के बाद ध्यान अच्छी तरीके से हो सकता है, तो क्या उसके लिए हम तो उसका प्रयत्न भी हमें नहीं करना चाहिए ध्यान का, या निर्विचार होने का?
ओके। हम्म।
या
यही यही सवाल TAVARIYA जी को किसी ने पूछा था कि भाई हमें ध्यान करना चाहिए कि नहीं, तो उन्होंने कहा था कि हाँ कुछ देर के लिए पाँच दस मिनट आप बैठो, उसमें कोई गलत नहीं है, पर लंबा समय बैठने का कोई फायदा नहीं है, कोई क्रिएटिविटी इसमें नहीं होती है, तो उसका उसका कोई फायदा नहीं है। इसलिए थोड़ा जब आप बहुत ये हो जाते हैं, बहुत विचार आते हैं, जरा दिमाग को शांत करने के लिए पाँच दस मिनट। पर हमारे पास तो इससे भी अच्छी चीज़ है थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग। तो थ्री स्टेप रिदमिक ब्रीदिंग करो और चाहे बैठे बैठे या सोकर बॉडी को एकदम रिलैक्स करता जाओ, वो जो हम जिसको ध्यान नॉर्मल भाषा में ध्यान कहते हैं वो ध्यान ही हो जाएगा वो, बराबर।
ओके सर, हाँ, ओके, हाँ।
हाँ
और लास्ट क्वेश्चन,
हाँ
साइकोलॉजिकल मेमोरी जो है उससे हम इससे टीएसआरबी में टोटली हम उससे मुक्त हो सकते हैं? साइकोलॉजिकल मेमोरी।
हाँ हाँ, ये, ये जब व्यक्ति थ्री ए थ्री बी पर जाती है, वैसे तो करेक्शन तो देखो इसमें टू फोर एट टू में जो हमारी जो साइकोलॉजिकल मेमोरी बहुत होती है, फिर जब हम धीरे धीरे करके फाइव टू टू वन तक जा पर पहुँचते हैं तो साइकोलॉजिकल मेमोरी में ही चेंज आता है। जब फाइव टू टू वन में हम एस्टेब्लिश हो जाते हैं यानी थ्री ए के स्टेज पर पहुँचते हैं, तब तक में तो बहुत सारी साइकोलॉजिकल मेमोरी से व्यक्ति मुक्त हो जाता है, और आगे जाके थ्री बी और आगे तो फिर कोई साइकोलॉजिकल मेमोरी वो व्यक्ति की रहती ही नहीं है। उसके अंदर तो जो मेमोरी का फंक्शन जो टेक्निकल मेमोरी है उसका ही वो उपयोग करता है। साइकोलॉजिकल मेमोरी मतलब राग द्वेष गुस्सा ये वो ऑल नेगेटिविटी। अब जैसे जैसे हम ये रेशियो ही बदलते जाते हैं तो फिर वो नेगेटिविटी कहाँ रहेगी, बराबर।
ओके सर, लेकिन क्या होता है कि हम जब डेली हमारी जो, अ, प्रोसेस चलती है हमारी एक स्वाध्याय हमारी, अ, ये, तो उसमें हम कभी-कभी ऐसा लगता है कि एक दिन तो हमारा बहुत ही अच्छा चलता है, दूसरे दिन हम कुछ, अ, गिरे हुए लगते हैं, फिर आगे कुछ दिन एकदम अच्छा लगता है, ऐसा चढ़ाव उतार आते ही रहता है, ऐसा लगता है।
हाँ, पर वो तो सही है ना, वो तो आएगा ही, क्योंकि ये तो रेशियो जो है हमारा टू फोर एट टू और फाइव टू टू वन के बीच में वो तो हमेशा फ्लक्चुएट होता है ना। हम अभी तो फाइव टू टू वन पर एस्टेब्लिश नहीं हुए हैं ताकि हमारा चारों केंद्र एक अच्छी तरह सिस्टमेटिकली काम करे। अभी तो हमारा क्या है कि आ, आ, कुछ दिन हमारा रेशियो बहुत अच्छा रहता है, कुछ दिन में कुछ गड़बड़ आती है तो हमारा आई एस एम केंद्रों का रेशियो ही बिगड़ जाता है। तो जब रेशियो बिगड़ता है तो फिर से हम नीचे जैसे पहले थे ऐसे ही लगते हैं, फिर से अच्छी प्रैक्टिस होती है तो ऐसा लगता है कि नहीं अभी हमारा रेशियो चेंज हुआ है। इस तरह ये तो प्ले एक चालू ही रहेगा हमेशा। जब एक पॉइंट के ऊपर आप इसके अंदर थोड़ा एस्टेब्लिश होते जाओगे तब वो एक स्टेडी एक फीलिंग आए कि नहीं हाँ अभी वो जो साइकोलॉजिकल मेमोरी वो जो गई वो अभी नहीं आ रही है, वो बाद में पता चलता है।
Okay sir okay thank you.
Okay. चलिए तो थैंक यू यहाँ रुकते हैं, काफ़ी समय हो गया है, कुछ और प्रश्न है तो नेक्स्ट टाइम लेंगे, तब तक के लिए रुकते हैं। Thank you.